इस चेप्टर है इकलिवरियम इपोर्टेंट चेप्टर है बहुत जदा इकलिवरियम इन फिजिकल एंड केमिकल प्रोसेस तो इसमें स्टार्ट करते हैं पहला इकलिवरियम होता क्या है इकलिवरियम एक्चल में क्या है कि जिसमें यह लिखाया देखो एकलिवरियम रिपर्जेंट एस्टेट अफ आप्रोसेस इन विच दा प्रोपर्टी इस लाइक टेंपरेचर प्रेशर तंसंट्रेशन अप्ड़ शिस्टम दो नोट शो एनी चीन विद दा पैसेज अप्टा चीन पैसे प्रशंटम तो यहां पर दोबागी के बust इस साइन में किसमें यह क्या है और एस से बी मैं चेंच हो रहा है तो एक ऐसी condition आएगी, पहले A आपने लिया, यह B में change होता जाएगा, होता जाएगा, एक ऐसी condition आएगी कि यह B भी A में change होता जाएगा, जब यह दोनों के दोनों rate आपस में बराबर हो जाएगे, forward reaction और backward reaction दोनों के दोनों rate आपस में equal हो जाते हैं, तो वहाँ पे equilibrium established हो जात तो यहाँ पे अगर forward reaction और backward reaction दोनों आपस में equal हो गए, तो उस case में क्या होगा, कि जैसे A से B में convert हो रही कोई चीज, और उसी rate से B से A में convert हो रहा है, दोनों का rate बराबर हो गया, तो अब क्या होगा, जितना इसका concentration था, suppose यह 5 M है, तो यह 5 M ही रहेगा, इसका temperature 25 डिगरी में आज जाए, तो equilibrium की condition क्या है, state of a process in which properties like temperature, pressure, concentration of the system do not show any change, with the passage of time, तो यह जनरली किसके लिए चलती है, जो reversible reaction होती, क्योंकि जो forward भी होगा और जो backward भी होगा, उसी case में क्या हो सकता है, जो concentration है, यह जो temperature है, यह जो pressure है, यह क्या नहीं होगा, चेंज नहीं होगा, दो नोट चेंज विद पैसेज ओप टाइम, इस स्टेट को हम कहते है, इक्लिवियम, इक्लिवियम इस स्टेट ऑफ प्रोसेस, वो एक प्रोसेस की एक स्टेट होगा, तो समझना आए, डिफाइने, यह से अब इसमें देखो क्या है, कि आल प्रोसेस्ट विच अटेन इक्लिवियम, तू अपोजिंग फोर्सेस आर इनवर्ड, दो अपोजिट फोर्स लगेंगे इसमें, और दोनों अपस में क्या होने चाहिए, एक्वल होने चाहिए, वें डारेट आप तू अपोजिंग प्रोसेस बिकम्स एक्वल, जैसा और जो अपोजिंग प्रोसेस है, उसमें फिजिकल चेंज हो रही है, तो उसे कहेंगे फिजिकल इक्लिवियम, उसका नाम हो जाएगा फिजिकल इक्लिवियम, अब फिजिकल चेंज का मतलब क्या हुआ, फिजिकल चेंज का मतलब होता है, कि अगर सॉलिड से लिक्विड मे तो वो हो गया फिजिकल इकलीर्यवां और जो आपटोजिंस फोर्स है उसमें कैमिकल चंज दिशो रही है। उसे कहँए तो रेक्शे तो रेक्से चंक्य हो रहा है से लेकोड में लिकशुविड टु गैसन गैस में तो उस कंडिशन में हम कह देते हैं उसे लिदेंब को बहुत कम पढ़ते हैं यहां Caleb कि में ज्यादा करते हैं ठीक फीजिकल एक एक्लीबिरियुट में इंशन के और कैमिकल क्या है कि च वह तो सबसे पहले हमने क्या पर ट्बड़ा एकली विर्यम कहता कि जो रियक्षन उसमें जो प्रॉपर्टीज है जैसे टेमपेचर प्रेशर कंसंटेशन का यह चेंज नहीं होगा विद्धा पैसिज ऑप टाइम फिर इसके दो टाइप से पहला ता फिजिकल इकलिब्रियम और सेकेंड है कैमेकल इकलिब्रियम तो फिजिकल का मतलब होता है होगा जब आपो प्रॉसेस होगी जो वह उसमें चेंज होगा तका स्चैगल आगे बढ़र जाते हैं कि देखो पता कैसे चलेगा कि केमिकल इकलिब्रियम में है तो इसके लिए एक ही साइन होता ही इसकर को साइन मेरे यह एकलीवियम में को आएगा में जी स्पीर से आ प्रोडुक्त में चेंज होए रिएक्टेंट से उसी स्फीर से फिर रियक्टेंट से एकलीव yüz कि स्पीड सेम हो गई तो तब क्या होगा आप इसमें कोई चेंज हो नहीं सकता है इसी लिए तो इसको हम जन्रली साइन से दिखाते हैं ठीक है तो इस साइन ध्यान अटना जब भी यह साइन आएगा इसका मतलब वह इकलिवरियम में इसका मतलब वह जो रेट और आता है कि कुछ कंडिशन से हमारे पास क्लासिफिकेशन है इसमें बेस्ट ऑन दे एक्स्टेंट आप रियक्शन एक्स्टेंट मतलब कि सथ तक रियक्शन हो रहे है बिफोर एकलिवरियम क्योंकि एकदम से तो एकलिवरियम आएगा ने अगर आपने कोई चीज पहले रख पहले तो रियक्शन करके भी बनाएगा पिर एक ऐसी कंडिशन आजाएगे कि बी ए में एसे बी में काफी चेंज जाएगा फिर बीसे एमें करना फोना स्टार्ट हो जाएगा फिर धीरे-धीरे करके क्या होंगे दोनों के स्पीड वेराबर हो जाएंगे तो कहता है कि इसम को किसमें काउट नहीं करेंगे जो पूरी की पूरी क्या हो गई हुए कम्पीट हो गई तो यह वाला क्या होगा ईकलिबरियम में नहीं conception कि यह तो ऐसी हो गया जिसे मैंने का एक्स टू प्लस ओटू गिफ्स एस्टू अब यह पूरा का पूरा एस्टू बन गया तो फॉरवर्ड डियक्शन और बैक्वर्ड एक्षन तो चेंज हुई नहीं मतलब उसमें कॉल तो आया नहीं है यह तो एक ही डारेक्शन में जा रह रहा है नहीं जो एकलिब्लियम नहीं है इसकेंड पॉइंट क्या देखो इसका इसकेंड पॉइंट यह है कि दो डूर्यक्शन इंविच ऑन्ली स्मॉल एमांट ओफ एक्टेंट यह से निकलिवियम इस अटेंट नेमांट अप्रोड़क्ट फॉर्म इस वरी स्मॉल आपने यह हैं आपके पास हंडेड ग्राम ए लेकिन इसका हंडेड ग्राम में से किवल फाइब ग्राम ही एचेंज हो रहा है विसका नाइंटी फाइब ग्राम क्या हो गया लेफ रह गया तो यह वाले भी इसमें नहीं आएंगे अब थाड़ आता है इसमें डोज रियक्शन वीच प्रोसीड तू सच एन एक्स्टेंड एड कंसंटेशन आप रियक्टेंट एप्रोड़क्ट एक्लिब्रियम और कंपरेबल याने दोनों के दोनों लगबख सेम होंगे जैसी यह आपके पास यह 100 ग्राम था और यह आपने चेंज किया बी में अब यह सपोस्ट करो यह हो गया 50 ग्राम तो यहां से 50 ग्राम चेंज हुआ होगा तो लगबख लगख जो इसमें लैट कई और जो मुत बन रहां हुआ है दोनों के दोनों एक्वल हो गए यह कंपरेबल हो गए उसे कहें गया हम इट इस इन एक्किलिव्रियम तो यह उसके टेकर उने बता है किए सकते हैं किसको किस कटेकरी में रखना वह डपन्ड करता कि कितना एक्स्टेंट तक रीक्षं सो अगर कम पर्सेंटेज हो रही है तो अलग होगा है तो इकलिविरियम में कौन से आएगा जनली जिसका कंपरेबल कंसेंटेशन बढ़ जाता है वह इकलिविरियम में आता है ठीक है बाकी का नहीं आएगा कि समझना है कि यह सर्थ एकलिविरियम का मत-बश्टा चाहिए है कि अगर ए और बी तो जिस इसकी से ऐब से कहते हैं रेट आफ फॉर्वर्ड एक्षन उसी स्पीड से क्या होगा बी से में कनवर्ट हो जाएगा यानों रेट आफ फॉर्वर्ड एक्षन और टो इसको हम कह देते हैं अब नेक्ट प्विइंट आता इसमें इसक्राइब कंज स्क्राइब इस आपने है एट आपिक्लिबूर इन फिजिकल प्रोसेश अब यह आपने कहता दो इसमें स्टेट चेंज होगी बस जैसे सॉलिड टू लिक विड लिक्विड लिक्विड टू गैस या सॉलिड टू गैस तो यहां पे भी क्या होगा देखो most common equilibrium क्या है कि solid से liquid में change हो गया अब इसकी पहचान यह देखो यह arrow दिखेगा अगर यह arrow नहीं है simple यह है तो यह equilibrium में count नहीं होता है तो कि equilibrium क्या होता है rate of forward reaction और rate of backward reaction दोनों अपस में equal हो जाते हैं है अब यहाँ पtså Stevie to forward homie format यह complete की तरब जाता जबकि equilibrium कभी भी ikte नहीं होता है complete हो इंसकता कि तो जिस हिसाब से क्या है जिस हिसाब से forward पेसे outward हो जाता है तो जो complete यो तो होगा है complete नहीं होगा तो equilibrium condition में होगा है ऐसी liquid to gas solid to gas और इसके बाद solid to gas solution तो यह हो गए physical process यान की फिजिकल equilibrium तो फिजिकल equilibrium क्या होगा जिसमें state changed हो तो इसकी steady हम ज़ादा नहीं करते हैं हुआ हम पे लिके वल आफीे लि‑ मिदियम के एकजांपल समझना है गए 131 रव पिस सम जा जो य Tob hurts है इसम में फिजिगल प्रोसेस पीजिकल का मतलब क्या हुआ है जो विन प्रोसेस हा यो और व्योंकिम बchnya कम अजम psychiat ऑप नने ऑफ नको का हा ह। का मतलब वा फजीखन प्रॉसेस का मतलब जिसमें स्टेट चेंज निर्ट का मतलब सॉलिड से लिकूड से डurgical से घैस के सासे cops yn फेज स्टे यह सोलिड ट॑ गैस वह हो गया शब्ल में आप फ़िजिक्स में पर ते ओंगे ना लन्त है टॉ फिजिकल हो गया और है सब्सक्राइब क्या है कैमेस्टी में हम पढ़ते हैं कैमिकल लिएक्षिन को ठीक है तो यह सब्सक्राइब तो यह है इसका रिजन इसमें अब इसके बाद है अब इसको देखो एक करके अलग-अलग आगा स्टडी करेंगे हैं सॉलिड से लिकवह्ड के लिए क्यंसी स्टेट होती है कौन क्या नाम होता हुश का अगर कोई चीज सॉलिड से लिक्वड में चेंज होग neol जाता है इस को मैल पहसेंग्स अभ देखो यहां पर क्या होगा कि यहां पर यहोगा कि जैसे यह था पके पास सॉलिड साइब का है यहां पर ऑटर एह टु और यह है लिक्विड को मैट की यह और यह पर जोगा सबस्क्रेश मेलाया उर mortar memorized दो है एकिलिवर्यम का मतलब क्या हुआ यह रैट आप मैल्टिंग ऑप इस यह चैंज हो दिया किसमें लिक्विड में एक्वल्टू किसका रेट और फ्रीजिंग ऑफ वॉर्टर उसी इसाब से रेट किया होगा वाटर वी फ्रीज हो रहा है तो दोनों की स्वीट सेम हो गई तभी तो क्या होगा जो कंसेंटेशन है जो टैम्प्रेचर है जो प्रेशर है यह चेंज नहीं होंगे ठीक है do not change जो यह छेंज नहीं होंग nep यह दो ज spéाशन लेकिन इस यह रहा हम यह इस्ञार लेकिन दोनों के स्पीड सेम है फिग थो आया समझ है कि यह सब जैब यहां पर यह है आपका solid और तो यह क्या हुआ स्टेट चेंज हो गया किसमें solid से लिक्विड में तो इसे कहते हैं यह solid liquid equilibrium solid to liquid में change होना यहाँ पर कुछ भी हो सकता हमने example लिया example दो ले लिये एक है water ice में होना चाहिए और यह water लिक्विड में होना चाहिए तो यहां पर क्या होगा सॉलिट से लिक्विड में चेंज होगा लिक्विड से सॉलिट में चेंज होगा तो दोनों की स्पीड सेम होनी चाहिए अगर दोनों की स्पीड सेम होगी तभी तो कोई चीज चेंज नहीं होगी कंसंटेशन सेम रहेगा टेमपेचर सेम रहेगा और और क्या रहेगा प्रेशर सेम रहेगा ठीक है तो यह जो एकलिब्रियम कंडिशन किस केस में आगी जब रेट आप मेल्टिंग आइस और रेट आप फ्रीजिंग ऑफ वाटर दोनों सेम हो जाएगी उस स्टेस में तो यह सॉलिड लिक्विड एकलिब्रियम अब नेक्स आता है इसमें तो यह समझ में आगे ना आपको यह सर्व अब इसके बाद नेक्स्ट है एक चीज़ और कह रहा है यहां पर कि इस स्टेट में वो क्या हो जाता है फ्रीज हो जाता है देखो को भी स्टेस्ट इसके पर लिक्विड फोड़ मैं एकलिव एक क्लिवडियम अगर दोनों के क्लिविश्च आपस्में क्या होगे इकॉल हो गई तो वहीं पर उसका क्या हो जाता है फ्रीजिंग प्वाइंट यह मैल्टिंग प्वाइंट ठीक है क्योंकि दोनों सेम होगा मैंने का इस का मैल्टिंग पॉइंट बताओ तो आप क्या बोलो बढ़ जिरो डिगरी सेल्सियृस आँ ना हुग इसमाने का आइस का फ्रीजिंग पॉइंट बताओ तो कितना होगा फ्रीजिंग सेंज सेंग के मिन रलग है मैंनों मैल्ट होना यानिए सॉलीट में चेंज होना तो भी जीड हो जाता है और लिकुइट से सॉलीड में chanje लाल तो भी क्या होगा horse rights तो यह आपका हो गया पहलाम्स स्टेप अब सेकिन आता है जब आपने क्या किया लिक्विड टू गैस उसे कहेंगे लिक्विड गैस एकलिबियम ठीक है लिक्विड गैस एकलिबियम यह हो जाएगा आपका लिक्विड गैस एकलिबियम इसके नाम से पता चल रहा आपको लिक्विड गैस एकलिबियम का मतलब जब लिक्विड से गैस में कि टाऊच से करता है तो से कहते हैं एक परेशन मेंगे उब इस प्रॉसे Cor Dec रसड़े एक उबनार डूनों के दोनों रेट कैसे होगे हैं से मोगया ठीक हैं और दोनों के दोनों रेट होंगे तो देखो में चीज क्या इसमें आगे इसका में चीज क्या है कि जो इसका कंसंटेशन होगा जो इसका टैंप्रेचर होगा पर जो इसका प्रेशर होगा वह चेंज नहीं होगा फिर फिर आप कितना भी करोगे यह सेम रहेगा स्टार्टिंग में नहीं होता है एक स्टैंड के बाद होता है हुआ टो जब एक स्टैंड के बाद होगा तो इससे कहेंगा यहां पर क्या रेट औप स्टेंज करते हैं गैस में तो लिक्विड में चेंज करने तो लिक्विड से गैस कंडिया में टो रेट आप इवइबैसन और गैसर से जब आप एप4 डें रेट ने का फोग्ड їट्य एस्टे सथ конечно आप तना कट 살 सेम हजाता है तो उस कॉम कहते हैं इकोलिब्यम एक की आरी तो लिक्विडere आपने हीट किया एस्टू गैस में कनवर्ट हो गया तो समझ में आई यह यह सर आप इसके बाद है अगर सॉलिट से तरह हंडेड डिग्री होता है रेट ऑफ एपॉरेशन का तो हां हंडेड डिग्री सेल्सियस पर अनकंडेंसीशन भी हंडेड डिग्री हो जाएगा हाँ अब यह तरड आता है सॉलिड वैपर इकलिव्ययंव सॉलिड वैपर सिक लीवर इसका मतलब क्या हुआ कोई चीज्ट में और अ यहिए प्रोसेस को क्या वोलते हैं पता है प्लफ को सल सब्सक्राइब कैसी अपको सबहूरें mapped सब्सक्राइब से किसमें आपको और से किसमें चेंज रहा है तुस ने कंडेंसेशन लेकिन यहां पर इसने से कंडेंसेशन कहा दिया है यह यह दोनों के दोनों वर्ड वैसे सब्लीमेंच होता द्वाइब थ्यान रखना अगर इसॉलिड है इसॉलिड तो आप चेंग्ड करोगे गैस में यह फिर गैसे करो गैसे करोंगे सॉलिड को हम यही कहते हैं सबली में सचनी कहते हैं कुटे यह था कि यह वर्ड यूज तो समझ में आया कि यह सॉलिड है और यह तो इकले की कंडिशन होगी जिस स्वीड से यह सॉलिड किसमें चेंज घोगा उसी स्पीड से क्डिशन वहाइट वह गई आपका जैसे आपने दिखा दीन सेंड क्या होता है कि यहां पर को फटाऊगे 가 आव हाँा है वौछ peso खुछ तो सॉलीट था यह वैपर में चिंज ओगया। अन için में हो गया शॉलीट में चेंज आंडा यह आपका कि स्का है gesagt अब आता है इसमें डिसॉल्यूशन वाला डिसॉल्यूशन का मतलब जानतों क्या होता है इसका मतलब हुआ किसी चीज में डिजॉल्व होना ठीक है जैसे इसे कहेंगे सॉलीड सॉल्यूशन सॉलीड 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 स्टेट का सौलुशन या तो सुगर सोलुषन हो गया तो ये रेट जिस रिछ से क्या हो रहत हैं दिजॉल्व हो रहा है उसी रेटrik से रेट इस चरूइब हो रहे हCor एसे कहते हैं प्रैशिप्टेशन प्रेसिप्ट्रेशन का मतलब नीचे आ जाना यह पीपीटी बन चाना इसकी पीपीटी मतलब तो पहले जिस्फशेशन हो रहे हैं उस सबसे अन्डिजॉल्व रहे हैं तो जब यह दोनों कंडिसन आ जाएगा तो इससे कहेंगे हम एक्लिब्रियम कंडिशन पे एट एक्लिब्रियम rate of dissolution और rate of precipitation दोनों एकवल हो जाएगे तो यह हो गया आपका क्या solid solution सॉलिट सॉल्यूशन एक लिए ठीक है कि यह सर अब नेक्ष्ट है आपका गैस गैस को भी हम किसमें डिजॉल्व कर सकते हैं तो एक्जामपल बता सकते हो कि गैस को हम इसमें सॉल्वेंट में डिजॉल्व करेंगे कोई सर लिक्विड में हां कोई जो नॉर्मल एक्जामपल जो आपने देखा हो वो है ओल्टिंग यह से नाइट्रोजिन केस को लिक्विड में डिजॉल्व पिरते हैं कि उसमें सियो टू गैस सियो टू ओके सियो टू होती है सियो टू होती है कोई सियो टू गैस को आप डिजॉल्व करोगे कहां पर में लिक्विड में तो वह आपका हो जाएगा कि वह आपका हो जाएगा इसमें इसने एक्जामपल लिखा हुआ और जैसे आप इस्से क्यातर होगे सॉलमेंट में ने इम सोडा वाटर हो गया को गया इस सब में दे सीज होती और यह सियो टू solution में चेंज जाएगा तो दो गैस में जैसे आपने इसमेर डिंस क्या मीक्स किया किसमें तो इसके लिए जब हम डिजॉल्व करेंगे तो इसके लिए होता है यह कि डिसॉल्यूशन ओफ गैस इन लिक्विट अंडर प्रेसर इन क्लोज्ट वैसल में करना पड़ेगा ठीक है तो उसे कहेंगे गैस सॉल्यूशन इकलिब्रियम ठीक है यहां पर यह क्लास 12 में पड़ो गया आप हैंडी लोग यह कहता है कि जितना ज्यादा प्रेसर करोगी आप उतना क्या होगा सॉल्यूशन ज्यादा हो जाएगा सॉलीबिटी ज्यादा हो जाएगी अबी तो जो कोल्डिंग होते हैं उ पिर आपको इसमें क्या होगा इंट्रेस्टी नहीं आएगा मितलब जो टेस्ट खतम हो जाता है तो जो कोल्डिंग बनियों इसी कॉंसेप्ट पर बनती है इसे कहते हैं लोग तो हैंडी यही कहता है कि जो प्रेशर होता है डारेक्ली परकोस्नल होता है सॉलीबिटी के जि लिए तो यह होगी आपके पास क्या आब वाला चीजेकल अब आता है कैमिकल वाला और फिजेकल और कैमिकल में क्या डिफ्रेंस है कि स्टेश्ट गैमिकल इसमिए बेटाइब होते हैं और फिजीकल इन सब पर सब्सकर रिवार्शी बलोते हैं है मैं Kingdomboom कब आएगा जब पर आपpage है तो नहीं कहां से रह जै नहीं के प्वार्स तो यहर। णी स Skills होनोंगे और केमिकल में क्या होगा यहां पर एक सब्रेमिकल तो उसन tentang छ मैं ज्यादा ठैमिकल होती है तो अबросब इसको फिजिकल में प्रेजिक्टिक करें हो पहला कहा रहा हो कि some of observable properties of the system become constant जिसको observe करेंगे लगवाँ constant होंगी जैसे मैंने अभी का आपको आपने क्या किया solid लिया और solid को किसमें चेंज कर दिया liquid में तो जब आप solid to liquid में change करों तो क्या होगा कि जो यह इसके observable properties क्या होगा हो गया temperature हो गया pressure हो गया तो यह सारी चीज़े क्या होंगी सेम रहेंगी रहेंगी इसकी भी जितने सारी चीज़ें सेम रहेंगी कब जब आपने equilibrium attain कर दिया क्या हुआ कि rate of forward action is equal to rate of backward जब जिस स्पीड से यह आगे जाएगा उसी स्पीड से पिछाएगा तो इसमें कोई चेंज होगा है नहीं किसी में तो उस stage को हम कहेंगे equilibrium लेकिन यह process क्या और ही continue चलती जाए प्रोसेस तो continue चलती लेकिन उसके कि चीजों में कोई चेंज नहीं होगा है second point को कहता है कि equilibrium involving gases can be obtained only in closed vessel अगर आप physical की बात करोगे तो इसमें क्या होना चाहिए equilibrium तभी attend होगा जब क्या होगा close vessel होगा और यह किस case में जननल जब gas reactant होगा gas जब आप gas use करों क्यों तो कि अगर close की जब पर open ले ले दो ठीक है close की जब पर क्या ले लेंगे open लेंगे open के case में क्या होगा जैसे आप heating करोगे यह escape कर जाएगा यहां से निकल जाएगा तो फिर कहां से rate of forward reaction कहां से rate of backward reaction तो कि यह तो बहार अटेंड नहीं कर सकते क्यों तो कि आपने जो भी चीज़ हीटिंग करी जैसे आपने यह water ले लिए यह water आपका वह वाटर जो हुए उसके वैपर रसे वह दोने अोने चाहिए लेकिंट करोंगे तो बह इंपर सकंच लागिए युनिवर्स में चला इत तो यहां पे उपन में नहीं कर पाएंगे जब क्लोज वैसा होगा तो क्लोज में आप आरहम से ट्यांट है करो नहीं नोट यह मतलब दोनों रीक्सन उतिजा रहे हुए अपने जगह पर रुग गया है तुम जो पूर रुगत सब्सक्राइक शवीज़ा के यह पर यह सम्तिर रिये पर यांद में वह रहे हैं यह लिख crushed से सोलिट में लेकिन दोनों की स्पीड बराबर एकिशन और रेट ओफ बेकवर्ड एक्शन दोनों की स्पीड कया है इक वाल है तो आपको लग रहा है कि कोई चेंज हो नहीं रहा है लेकिन ये सब्सक्राइब धाया है इसे कहते है कि इन ने से टेकिक फ्लेस दो अपोजिंग प्रोसेश चलिये। दोनों की दोनोंं वह थो इसलिए एक वर्ड आता है इसलिए लिह यह गुत आ८ है कि इर फोर्त में कहते हो अभी हम इसी को कहा है तो नहीं होगी तो अगर आपने लिए कंडिशन है तो इसमें टेंप्रेशर कंसंटेशन और प्रेशर ये सारी चीज़े क्या रहेंगे कॉंस्टेंट याने फिक्स रहेंगे चेंज नहीं होंगी अगर यह चेंज होगे इसका मतलब वो एक्लिब्रियम में नहीं है ठीक है तो यह ध्यान रखना आपको फोर्थ कंडिशन तो फोर्ष समझना आगया यह से फिप्ट पॉइंट फिप्ट पॉइंट के रहा है वह एक्लिब्रियम दियर एक्जिस्टेन एक्स्प्रेशन इन्वालिविंग दे कंस्टेशन आपका प्रोड़क्ट और यह क्या है रियक्ट ठीक है तो इन दोनों के कंस्टेशन का रेशो वह क्या रहेगा वह भी कॉंस्टेशन रहेगा वह चेंज नहीं होगा ठीक है क्या चेंज नहीं होगी जो कंस्टेशन है किसका और आज यह दोJust कॉंस्टेंट रहेगा इसको आप चेंज नहीं कर सकते ठीक है आप कुछ भी करो लेकिन इन दोनों का रेश्व निकालेंगे तो सेम रहेगा अगर आपने टैंपरेचर क्या रखाया है कॉंस्टेंट रखाया तो यह इसका फिप्ट पॉइंट हो गया कि ठीक अब आप लाश्ट पॉइंट इसमें आता है कि the magnitude of the equilibrium constant equilibrium constant क्योंकि जब भी आप कोई लेते हैं सब्सक्राइक राटी आपके एक लुइम कॉंस्टेंट की ठीक है वह आपको क्या बताता है ऐक्सेंट टो विछ दे प्रोसेशज बीफोर एक्लिबियम सब्रेंजा किस अजह पालव प्रोसेश विए उसको एक की की त estaba ते इसका मत्लव रेक्सेंट उतने परसंटे ज्याना एसका परसंटे ज्यान है या उसका या उसका एक्सेंशन ज्याद एक्सेंट banana prsne broken phone kny अब की ज hairdo इसकी इसको मतला सीव्य एसमें ज्यादा डिजॉल्ब करता है तो यह आपका शिप्सवाइन्ट अब बताव यहां ताकु डाउट आप दो आप अब अब कैमिकल स्टार्ट होगा रिज्वाइन करना अपने सेम डी को दिज्वाइन ओक सिर्ड़ गुछ